करवा चौथ हिंदू धर्म के सबसे महत्वपूर्ण व्रत में से एक है। यह व्रत मुख्यतः सुहागिन महिलाओं द्वारा किया जाता है। यह व्रत एक कठिन व्रतों में से एक है, क्योंकि यह व्रत निर्जला रखा जाता है। इस व्रत के दौरान कई नियमों का जो है ध्यान रखा जाता है ताकि साधक को व्रत का पूर्ण फल प्राप्त हो सके। तो आइए जानते हैं कि करवा चौथ का व्रत सुहागिन महिलाओं के द्वारा किस तरीके से किया जाता है, उसकी विधि क्या है और यह किस समय करना चाहिए। देखिए, करवा चौथ का व्रत सुहागिन महिलाओं द्वारा वैवाहिक जीवन में सुख समृद्धि और अपने पति की लंबी उम्र के कामना के लिए किया जाता है। कई स्थानों पर यह व्रत कुंवारी कन्याओं द्वारा भी किया जाता है। इस साल यह व्रत जो है 1 नवंबर बुधवार के दिन किया जाएगा। ऐसे में कुछ बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए ताकि वह व्रत किसी प्रकार की उसमें बाधा ना आए। तो जानते हैं कि पूजा विधि क्या है और उसे किस तरीके से हम पूर्ण कर सकते हैं। करवा चौथ का जो व्रत के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि से निर्वृत्त होने के बाद आप नए वस्त्र धारण करें। इसके बाद ईश्वर का ध्यान करते हुए व्रत का संकल्प भी ले लें। इसके बाद अगर आप घर के मंदिर में ही की दीवार पर एक गेरू से आप फलक बनाकर करवा चौथ करवा का चित्र बना लें। वहां एक या तो अगर चित्र नहीं बना सकते तो आप फोटोकॉपी भी करवा सकते हैं। शाम के समय फलक वाले स्थान पर चौकी रखकर लाल रंग का कपड़ा बिछाएं। इसके बाद भगवान शिव और माता पार्वती की तस्वीर स्थापित करें। ऐसा करने से भी आपको जो है फल मिलने शुरू हो जाएगा। पूजा की थाली में आप दीप रखें, सिंदूर, अक्षत, कुमकुम, रोली और मिठाई रखें और साथ में करवे में एक जल भर कर रखें। पूजा के दौरान माता पार्वती को 16 श्रृंगार की सामग्री उनको जरूर अर्पित करें, क्योंकि माँ पार्वती ने यह शिव और शक्ति, जो माँ पार्वती हैं वह शिव की शक्ति हैं और माँ पार्वती ने ही शिव के लिए यह व्रत रखा था। इसके बाद आप शिव शक्ति और चंद्रदेव की भी पूजा करें। अंत में करवा चौथ व्रत की कथा सुने। रात में चांद निकलने के बाद छलनी में के अंदर से चंद्रमा को देखने के बाद चंद्रदेव की पूजा करें और साथ में उनको अर्घ्य दें। इसके बाद पानी पीकर अपना व्रत खोलें। इन नियमों का आपको थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। तो आइए जानते हैं कि यह नियम क्या है। करवा चौथ के दिन विवाहित महिलाओं को अपनी सास द्वारा सरगी दी जाती है। उसे सूर्योदय से पहले ही आपको खाना होता है। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है कि आप जो सरगी खाएंगे वह आप तारों की छांव में खा लें।
करवा चौथ के दिन 16 श्रृंगार जरूर करना होता है, तो आप 16 श्रृंगार जरूर करें क्योंकि इन्हें सुहागन का प्रतीक माना जाता है। करवा चौथ के दिन काले या फिर सफेद रंग के कपड़े बिल्कुल ना पहने। कोशिश करें कि आप लाल रंग पहने क्योंकि लाल रंग माँ पार्वती को बहुत ही प्रिय है। करवा चौथ के पूजन के दौरान महिलाओं को अपना मुख ईशान कोण की तरफ यानी कि नॉर्थ ईस्ट की तरफ रखना जरूरी होता है। तो इस बात का भी आप ध्यान रखें कि आप जब पूजा करने बैठे तो आप नॉर्थ ईस्ट की तरफ अपना मुंह करके बैठे। करवा चौथ के दिन अपने बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद भी लिया जाता है और उनसे आशीर्वाद लेके अपने और अपने पति की लंबी उम्र की कामना करनी होती है और साथ में अपने सुखद जीवन की कामना करनी होती है ताकि वह भी आपको आशीर्वाद में यही प्राप्त करा सकें। तो जरूर अपने अपने बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद लें और इसी तरीके से आप सभी नियमों का पालन करें। आपके लिए यह करवा चौथ बहुत बहुत शुभ हो। नमस्कार।